प्रिय विद्यार्थियों, आज हम संस्कृत की पाठ्य पुस्तक रुचिरा भाग एक, जिसका दूसरा पाठ आकारांत स्त्रीलिंग, आकार है अंत में जिसके ऐसे स्त्रीलिंग पद, इसका हम अभ्यास करेंगे। जैसे वाक्यों का सरलार्थ, ऐसा का, ऐसा यह का क्या, तो इसका हिंदी अनुवाद होगा यह क्या है। ऐसा दोला, ऐसा यह दोला झूला, तो इसका हिंदी अनुवाद होगा यह झूला है। दोला कुत्र अस्ति, दोला झूला, कुत्र कहाँ, अस्ति है, झूला कहाँ है। दोला उपवने अस्ति, दोला झूला, उपवने बगीचे में, अस्ति है, झूला बगीचे में है। सा का, सा यह या वह, का क्या है। सा घटिका, यह घड़ी है, घटिका घड़ी। घटिका किम सूचयति, घड़ी किम क्या, सूचयति सूचित करती है। घटिका समयं सूचयति, घड़ी समयं समय को, सूचयति सूचित करती है, घड़ी समय को सूचित करती है। एते के, एते ये दोनों, के कौन हैं। किम एते कोकिले, क्या ये दोनों कोकिले कोयल हैं। न नहीं, एते चटके ये दोनों चिड़ियाँ हैं या गौरैया हैं। चटके किम कुरुतः, चटके दोनों चिड़ियाँ या गौरैया, किम क्या, कुरुतः कर रही हैं। एते विहरतः, एते ये दोनों, विहरतः फुदक रही हैं या उछल कूद कर रही हैं। ते के वे दोनों कौन हैं। ते चालिके स्तः, वे दोनों महिला ड्राइवर हैं। ते किम कुरुतः, वे दोनों क्या कर रही हैं। ते वाहनम चालयतः, वे दोनों कार चला रही हैं। एतः कः, ये क्या हैं। एतः स्थालिकः, ये स्थालिका का अर्थ होता है थालियाँ, ये थालियाँ हैं। किम एतः गोलाकारः, किम क्या, एतः ये, गोलाकारः गोलाकार हैं। आम, यहाँ पर मैं हलंत है जिसका अर्थ होता है हाँ। एतः गोलाकारः एव, एतः ये गोलाकाराः एव गोल ही हैं या गोल आकार की हैं। ताः कः वे कौन हैं? तः अजः वे बकरियां हैं। ताः किम कुर्वन्ति वे किम क्या कुर्वन्ति कर रही हैं, वे क्या कर रही हैं। ताः चरन्ति ताः वे चरन्ति चर रही हैं। अब पाठ में आए हुए कठिन शब्दों का अर्थ। ऐषा यह, दोला झूला, कुत्र कहाँ, उपवने बगीचे में, घटिका घड़ी, सूचयति सूचित करती है, कोकिले दो कोयल, एते ये ये द्विवचन स्त्रीलिंग पद है, चटके दो गुरैया या दो चिड़ियाँ, कुरुतः करती हैं, विहरतः फुदक रही हैं, चालिके दो महिला ड्राइवर, चालयतः चलाती हैं, एतः ये बहुवचन स्त्रीलिंग पद, स्थालिकः थालियाँ, आम हाँ, एव ही, अजः बकरियाँ, चरंती चरती हैं। अब इसका अभ्यास करते हैं। इसका पहला प्रश्न जिसका कै भाग उच्चारणम कुरुत, उच्चारण करें। तो ये जो पद लिखे हुए हैं, जो शब्द लिखे हुए हैं, ऐसा लगता है मानो जैसे हिंदी में हो, लेकिन ये संस्कृत में स्त्रीलिंग का प्रथमा विभक्ति का एक वचन लिखा हुआ है जिसके पीछे कोई भी विसर्ग नहीं लगती। छात्रा, प्रयोगशाला, शिक्षिका, माला, नौका, कलिका, लता, लेखिका, पेटिका, सेविका, छुरिका, गायिका। ख भाग चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चार्यत, के चित्रों को देखकर पदानि उच्चार्यत पदों का उच्चारण करें कि उनको बोलें। जैसे चित्र में दिखाया गया है कि सुई, इसको संस, संस्कृत में सूचिका, चींटी पिपीलिका, चाबी कुंचिका, साइकिल द्विचक्रिका, मेज उत्पीठिका, मक्खी मक्षिका, माचिस अग्निपेटिका, स्केल मापिका, और ये माँ सरस्वती का वाद्य यंत्र, इसका नाम है वीणा।
प्रश्न संख्या दो, कै भाग। वर्ण संयोजन कृत्वा पदम कोष्ठके लिखत के वर्णों का संयोजन करके, उनको जोड़ करके पदम शब्द को कोष्ठ के लिखत इसके बॉक्स में लिखें। तो यहाँ पर जो ये वर्ण हैं, इनको स्वर और व्यंजन ये अलग करके लिखे हुए हैं। तो इन स्वरों की जो है वो बाद में मात्रा लगेगी जब हम उसको इकट्ठा शब्द बना करके लिखेंगे। यथा क हलंत जमा उ जमा र हलंत जमा उ जमा त हलंत जमा अह, इसको जोड़ करके लिखेंगे कुरुतः। उ जमा द, ये जो द के पारों में निशान है ये हलंत का है, जो जिसमें से स्वर निकला हुआ है। जमा य जमा आ जमा न जमा ए, ये जोड़ करके बन जाएगा उद्याने। स जमा थ जमा आ जमा ल जमा ई जमा क जमा आ, स्थालिका। घ जमा अ जमा ट जमा ई जमा क जमा आ, घटिका। स जमा त जमा र, त और र को जोड़ करके त्र जमा ई दीर्घ ई जमा ल जमा ई, ये ह्रस्व है, जमा ग जमा ग जमा अह, स्त्रीलिंग है। म जमा आ जमा प जमा ई जमा क जमा आ, मापिका। ख भाग देखिए, पदानाम वर्ण विच्छेदम प्रदर्शत, के पदों का वर्ण विच्छेद कीजिए। के इकट्ठा शब्द है उसमें से स्वर और व्यंजन को अलग करके आपने लिखना है। तो जो व्यंजन है उनको हलंत और जो मात्रा लगी है स्वर की तो उसमें उसको पूर्ण रूप से पूरी तरह से उस स्वर को लिखेंगे। यथा कोकिले, तो क जमा ओ जमा क जमा ई जमा ल जमा ए, चटके। अब इसको अलग अलग करके लिखना है। तो च जमा अ, देखिए जब तक कोई और मात्रा ना लगे तो उसमें अ मिला होता है। तो च जमा अ जमा ट जमा अ जमा क जमा ए, चटके। धाविका, ध यहाँ हलंत लिखना है, जमा आ जमा व जमा ह्रस्व ई जमा क जमा आह, धाविका। कुंचिका, क जमा उ जमा य जमा च जमा ई जमा क जमा अह कुंचिका। खटवा, ख जमा अ जमा ट जमा व जमा आ, क्योंकि ट यहाँ पर हलंत है, इसके साथ ही व लिखा हुआ है तो यहाँ पर बीच में कोई भी स्वर नहीं आएगा। छुरिका, छ जमा उ, यहाँ पर छ में जो उ की मात्रा वो हर्ष उ है, इसलिए हर्ष उ लिखा जाएगा। र जमा हर्ष ई जमा क जमा आ, ये बन जाएगा छुरिका। अब प्रश्न संख्या तीन, चित्रम दृष्ट्वा संस्कृत पदम लिखत, के चित्रों को देखकर संस्कृत के पद लिखो। मेज, इसको संस्कृत में कहेंगे उत्पीठिका। संदूक, इसको कहेंगे पेटिका। नाव, इसको कहेंगे नौका। चिड़िया, इसको संस्कृत में कहेंगे चटका। और ये महिला है, इसको महिला, औरत को महिला। और जो स्केल है इसको संस्कृत में मापिका कहेंगे। प्रश्न संख्या चार, वचनानुसारम रिक्त स्थानानि पूर्यत, के वचन के अनुसार रिक्त स्थान खाली स्थान पूर्यत पूरा करो। तो यहाँ पर दिए हैं तीन वचन, एक वचनम, द्विवचनम और बहुवचन। संस्कृत में तीन वचन होते हैं। यथा जैसे, अब ये लता शब्द है, ये स्त्रीलिंग पद है, ये प्रथम विभक्ति का एक वचन दे रखा है, द्विवचन और बहुवचन दिया हुआ है। तो लता, लते, लतः। तो इसी प्रकार से जो दूसरा शब्द यहाँ पर आगे दे रखे हैं वो भी इसी प्रकार बनेंगे। जैसे गीता, अब गीता का द्विवचन में क्या आ जाएगा, गीते, और बहुवचन में गीता। आगे जो शब्द है वो द्विवचन में दे रखा है पेटिके, तो उसका एक वचन और बहुवचन लिखना है, तो पेटिका एक वचन में आ जाएगा और पेटिका विसर्ग लग जाएगी, वो बहुवचन हो जाएगा। आगे जो पद लिखा है इन्होंने खटवाह बहुवचन में लिखा हुआ है, तो इसका एक वचन और द्विवचन लिखेंगे तो इसमें एक वचन में लिखेंगे हम खटवा, टै को हलंत रखना है, और द्विवचन में आ जाएगा खटवे। अब सा, ये स्त्रीलिंग पद है, तद शब्द है इसका मूल पद, तो इसका स्त्रीलिंग में द्विवचन में बन जाएगा ते और बहुवचन में बनेगा ताह, ता के बाद विसर्ग लग जाएगी। अब रोटी के दिया हुआ है, तो जैसे लता शब्द का रूप था ऐसे रोटी के, तो इसमें एक वचन में आ जाएगा रोटी का और बहुवचन में रोटी का। प्रश्न संख्या पाँच, कोष्ठकात उचितम शब्दम चित्वा वाक्यम पूर्यत, के जो ब्रैकेट में लिखे हुए जो शब्द हैं उनमें से छांट करके आपने खाली स्थान को भरना है।
यथा पठती, तो इसमें बालिका और बालिका दिया हुआ है, तो क्रिया जब एक वचन के है तो कर्ता भी एक वचन एक वचन में होगा, और यदि क्रिया द्विवचन या बहुवचन के है तो कर्ता भी द्विवचन या बहुवचन में होगा। तो यहाँ पर पठती ये एक वचन में है, तो यहाँ पर इसमें एक वचन के लिए आ जाएगा बालिका। तो आगे क्या देखिए, खाली स्थान दिया हुआ है चरतः, और इसमें छांट करके लिखेंगे अजह या अजय, इसमें से आ जाएगा द्विवचन का रूप अजय। ख इसमें संति है, ये बहुवचन का रूप है, तो बहुवचन का इसमें आगे छांट करके लिखेंगे द्विचक्रिका। फिर ग चलती, इससे पहले हमने लिखना है एक वचन का रूप नौका चलती। घ अस्ति, ये भी एक वचन का रूप है, तो इसमें आ जाएगा सूचिका, सूचिका अस्ति। अंगय उत्पतंती, ये बहुवचन का रूप है, तो यहाँ आ जाएगा मक्षिका उत्पतंती, मक्खियाँ उड़ रही हैं। अब प्रश्न संख्या छः, सा ते तः, ये स्त्रीलिंग पद हैं। इति एतेभ्य उचितम सर्वनाम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत। सा का अर्थ वह, ते का अर्थ वे दो, ताह का अर्थ वे सब। तो जहाँ एक वचन होगा वहाँ पर सा लिखेंगे, जहाँ पर द्विवचन होगा वहाँ पर ते लिखेंगे, और जहाँ बहुवचन होगा वहाँ पर ताह लिखेंगे। यथा, यथा का अर्थ है जैसे लता अस्ति, अब लता एक वचन में है तो यहाँ पर लता के स्थान पर क्या आ जाएगा सर्वनाम पद सा। क महिला धावंती, तो महिला यहाँ पर बहुवचन है तो यहाँ पर धावंती के साथ क्या लगेगा ताहा। ख सुधा वदति, सुधा स्त्रीलिंग एक पद है, एक वचन है, तो यहाँ पर सुधा के स्थान पर आ जाएगा सा वदति। जवनी के दौलतः, यहाँ पर जवनी के द्विवचन है, यहाँ पर आ जाएगा ते दौलतः। घ पिपीलिका चलंती, यहाँ पर बहुवचन आएगा पिपीलिका, पिपीलिका के स्थान पर ताहा चलंती। अंगय चटके कूजतः, तो कूजतः द्विवचन है क्रिया हमारी, तो यहाँ पर चटके के स्थान पर आ जाएगा ते, ते कूजतः, यह सब वाक्य बन जाएगा। अब प्रश्न संख्या सात, मंजूषातः कर्तृपदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत। तो मंजूषा से जो कर्ता पद हैं उनको छांट करके खाली स्थान भरना है। तो मंजूषा में शब्द दिए हैं लेखिका, बालकः, सिंहः, त्रिचक्रिका, पुष्पमाला। तो क खाली स्थान संति, संति बहुवचन में है, तो यहाँ पर इसके साथ आ जाएगा पुष्पमाला संति। ख पश्यति, देखता है, तो देखता है यहाँ पर आ जाएगा बालक है, खाली स्थान में बालक है। ग लिखती, अब लिखने का काम लेखिका करती है तो यहाँ पर इसमें आ जाएगा लेखिका लिखती। घ, गर्जंती, यहाँ पर ये बहुवचन है तो इसमें आ जाएगा सिंहा गर्जंती, शेर गर्जते हैं या गर्ज रहे हैं। अंगय चलती, चलता है, क्या चलता है? त्रिचक्रिका, तिपहिया। प्रश्न संख्या आठ, मंजुषातः कर्तृपदानुसारं क्रियापदं चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत। यहाँ पर धातु रूप लिखना है अंत में कि यदि एक वचन है तो उसके लिए हम एक वचन करेंगे, द्विवचन के लिए हम द्विवचन का रूप लिखेंगे और बहुवचन के लिए हम बहुवचन का रूप लिखेंगे। सौम्या, यहाँ पर सौम्या इसके साथ आ जाएगा नृत्यति, सौम्या नाचती है। ख, चटके, चटके के साथ विहरत है, दो चिड़ियाँ फुदक रही हैं। बालिके, दो बालिकाएं गायत है, गा रही हैं। छात्रा, बहुत सी छात्राएं लिखंती, लिख रही हैं। जनहा, बहुत से लोग पश्यन्ति, इसमें खालिस्तान में आ जाएगा पश्यन्ति, देखते हैं। तो इस प्रकार हमारा ये पाठ पूरा हुआ। इस चैनल पर आप जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।